पाठ आठ, ईमानदार की खोज। बहुत पुरानी बात है। कन्नौज में एक राजा राज्य करता था। वह एक अच्छा राजा था, इसलिए प्रजा भी उसका आदर करती थी। राजा का एक बेटा था। राजा की तरह ही वह भी गुणी और प्रजा को प्रेम करने वाला था। प्रजा भी राजकुमार को प्रेम करती थी। अब राजा बूढ़ा हो चला था। वह राजकुमार को राजकाज सौंपकर अपने गुरु के आश्रम में जाकर रहना चाहता था। इसलिए वह राजकुमार के लिए एक स्वामी भक्त और ईमानदार मंत्री चाहता था। ऐसा मंत्री जो ठीक सलाह दे और झूठी बड़ाई ना करे। एक दिन राजा ने अपने सब दरबारियों को बुलाया। फिर वह बोला,
कई दिन से मेरे मन में एक प्रश्न उठ रहा है, जिसका उत्तर आप लोग ही दे सकते हैं।
इस पर एक दरबारी बोला,
श्रीमान, आप अपना प्रश्न बताइए, हम उसका उत्तर देने की कोशिश करेंगे।
राजा बोला,
मैं जानना चाहता हूँ कि क्या मैं सबसे अच्छा राजा हूँ?
यह सुनकर सभी दरबारी राजा की बड़ाई करने लगे। अधिकतर दरबारियों ने कहा,
श्रीमान, आप तो संसार के सबसे अच्छे राजा हैं।
यह सुनकर राजा बहुत खुश हुआ। उसने सभी दरबारियों को एक एक हीरा दिया। एक दरबारी चुपचाप बैठा हुआ था। राजा ने उससे कहा,
तुम चुप क्यों हो?
वह दरबारी बोला,
श्रीमान, आप एक अच्छे राजा हैं, लेकिन दुनिया में आपसे भी अच्छे राजा हैं।
यह सुनकर राजा बहुत खुश हुआ। उसने उस दरबारी को अपने बेटे का मंत्री बना दिया। उसे विश्वास हो गया कि वह आदमी ईमानदारी से अपना काम करेगा और कभी झूठी बड़ाई नहीं करेगा।